Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। मेरा नाम है आकाश वाजपेयी और आपसे डिस्कस करने वाला हूँ जो आपके एनएफएल है उसकी जो वैकेंसी निकली है उनका Eligibility Criteria क्या है। एक कंप्लीट जेनरिक हमारा होता है, एक छोटे छोटे जेनरिक्स होते हैं ताकि आप अपनी हर फैकल्टी से इंटरेक्ट भी कर सकें और जो हमारे एनएफएल की वैकेंसी आई है उनके Eligibility Criteria के बारे में भी आपको गाइडेंस होना चाहिए। ठीक है, मैं आपको बता दूं कि इसके संबंधित एक फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास होती है रात को आठ बजे, जो कि जनरल एग्रीकल्चर की क्लास है, वो रात को आठ बजे होती है, आगाज क्लास बाय आकाश सर। तो आगाज क्लास बाय आकाश सर अगर आप डालेंगे तो आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी जो कि काफ़ी आपके लिए अच्छी है। ठीक है, दो सौ अस्सी क्लास लगभग उसमें हो चुकी है। तो जनरल एग्रीकल्चर की एक कंप्लीट क्लास है, तो उसको आप अटेंड करते रहेंगे, रात को आठ बजे होती है। इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं तो इसके क्राइटेरिया में बात करेंगे तो जिसको तीन वैकेंसी जो हमारी आई है, management training marketing, management training और मैनेजमेंट ट्रेनिंग लॉ। ठीक है, तो फूड लॉ एंड मार्केटिंग तीन वैकेंसी है। क्राइटेरिया की अगर बात करते हैं तो ये जो एज लिमिट है वो सबकी सेम है, यानी कि मिनिमम एज लिमिट अठारह साल है और मैक्सिमम जो है वो सत्ताईस साल है। ठीक है, ये याद रखिएगा आपको कि जो अठारह से सत्ताईस साल वाले हैं वो एलिजिबल इसके लिए माने जाएंगे। अब चूंकि आपको पता है कि इस इसमें आपको सिक्सटी परसेंट मिनिमम मार्क्स चाहिए, ठीक है, जो एस सी एस टी या पी डब्ल्यू डी के हिसाब से जो इसमें छूट दी गई है वो यहाँ पर लिखी है पचास परसेंट के आसपास। ठीक है, इनके अलावा full time M B A, P H D M, P H D M in marketing, agri business marketing यानी कि A B M, rural management, foreign trade, international marketing from the university, इसके अलावा institute recognise by the U G C, ठीक है, इनके अलावा B S C in agriculture with minimum sixty percent marks, ठीक है, in M S C agriculture with specialisation in seed science, genetics, plant breeding, agronomy, soil science, agriculture chemistry, entomology, pathology, ठीक है, हाँ ठीक है इतना। तो यहाँ तो याद रखिए कि इसमें जो Eligibility Criteria बहुत क्लियरली दे रखा है। तो जो बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज थे कि क्या वो बीएससी एग्रीकल्चर है और वो उसके लिए एलिजिबल है, तो इसका आंसर है नहीं। ठीक है, आप याद रखिएगा कि यहाँ पर ये आपको बहुत जरूरी याद रखना है कि आपकी जो डिग्री है, ठीक है, जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है एजुकेशन की, वो किस किस से होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपकी MSc agriculture, BSc agriculture, MSc agriculture, इनके अलावा आप एमबीए हैं एग्री बिजनेस मैनेजमेंट से अगर आप किए हैं, रूरल मैनेजमेंट से किए हैं, तब भी आप एलिजिबल हैं। तो जो भी इसका जो पैटर्न रहने वाला है, सिलेबस का पैटर्न रहने वाला है, वो इसी हिसाब से रहने वाला है। जैसे कि आपको पता होना चाहिए, भी आपको जनरिक भी होगा कि इसके जो पचास क्वेश्चन है वो हमारे नॉर्मल आएंगे, जनरल जिसमें G K G S, G K G A होगी, इनके अलावा मैथ रीजनिंग और इंग्लिश होगी, और सौ क्वेश्चन हमारे प्रोफेशनल सब्जेक्ट के होंगे। तो प्रोफेशनल सब्जेक्ट में हमारा ओवरऑल चीज़ें पूछी जाएंगी जो कि हमारे एग्जाम में जैसे कि जो बीएससी एग्रीकल्चर में थी, एबीएम में थी, यानी एग्रीकल्चर मार्केटिंग सब कुछ मिला के आपके सौ क्वेश्चन आएंगे। प्रोफेशनल नॉलेज आपको सौ क्वेश्चन का आएगा। तो क्राइटेरिया ये है कि आपको अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर है या एमएससी एग्रीकल्चर, बीएससी एग्रीकल्चर के बाद अगर आपने एमएससी एग्रीकल्चर किया है इंडियन सब्जेक्ट से, तब आप उसके लिए एलिजिबल माने जाएंगे, ठीक है। इनके अलावा आपने अगर MBA, ABM, rural management, foreign trade, international marketing university, ठीक है, यहाँ से किया है, यूजीसी से अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी यहाँ से किया है, तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। तो ये इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर नहीं भी क्लियर हुआ है तो आप और भी आपका कोई कमेंट हो तो बता दीजिएगा। इनके अलावा आप फूड में और लॉ में भी यहाँ पर दे रखा है, ठीक है, ये डिग्री यहाँ पर दे रखी है, इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम पर प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर आपको बता, बता दिया है मार्केटिंग के लिए। और एम टी, एम टी एस की पोस्ट है तो इसके लिए आपको काफ़ी अच्छे से अवेयर रहना है। इनके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इसकी प्रिपरेशन करनी है तो रात को आठ बजे डेली स्पेशल क्लास होती है, आगाज क्लास, उसको ज्वाइन करिए। और साथ ही साथ आप पेड बैच के लिए आप यहाँ पर adda247 सर्च करते हैं, यहाँ पर आपको Agriculture MahaPack मिलेगा, उस महापैक में इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। महापैक में आपको ऑल बैचेस एक साथ मिल जाएंगे, अलग बैच आएगा तो आपको अवेयर कर दिया जाएगा। ये एग्रीकल्चर का महापैक है, आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। ट्वेल्व मंथ की इसकी वैलिडिटी होती है। वाई नाउ पे क्लिक करेंगे, डिस्काउंट कोड अप्लाई करेंगे वाई छः सौ बारह अप्लाई करते हैं, आपको सात हज़ार का बैच मिल जाएगा कॉइन्स यूज करके, ठीक है। हाँ हाँ, तो ये ध्यान रखिएगा कि आपको कि थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि इसका जो पैटर्न है वो काफ़ी डाइवर्स रहता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि आपको एग्रीकल्चर एंड अदर जो है एबीएम वगैरह इनके प्रोफेशनल नॉलेज से सौ क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। हाँ क्लियर है, हाँ बिल्कुल। चलो अपना ख्याल रखिएगा, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, ठीक है। बाकी रात को आठ बजे मिलेंगे, तो अगर आपको इसकी अच्छी तैयारी करनी है तो रात को आठ वाली क्लास को ज्वाइन करिएगा, ठीक है। और महापैक के लिए वाई छः सौ बारह ये डिस्काउंट कोड आप लगा सकते हैं। कोशिश करिए कि रात को आठ वाली क्लास लाइव ज्वाइन करें, आपको काफ़ी मदद मिलेगी, ठीक है। मिलते हैं रात को आठ बजे आगाज क्लास में। जय हिंद, लव you all, Radhe Radhe.